प्रेज वार्ट सभी पसुटे मेरे nor सिफ दो दो मिनेट का संदेश को प्रात्ना है बहुत मुलने है सोगे तो प्रात्na वह विचन Anda के साथ आज जब इस दो गो देखो तो इस वच्षन को पढ़कर सोना मेरे विश्वास कहता है कि परमेश्र आपको सप्रें की दौरा बाते करेंगे पहले प्रात्मा करते है धन्यवात करते है पिता तिरदास तरैस्ट TEREक आगए किनुसर बोले और जो सुने वह आशिशित हो और आज सप्रें की दौ लेंगे ऐयूब 33 का 14-15 बचन पढ़ेंगे ऐयूब 33 का 14-15 क्या लिखा है क्योंकि परमेशर तो एक वरन दो बर बोलता है परन्तु लोग उस पर चीत नहीं लगाते आज परमेशर आप से बात करेंगा बोलेगा आपको सपने के दौरा आपको चिन दिखाएंगे आज आप सो रहे होंगे तो परमेशर आपको आवाज देंगे आज आवाज आ रही है वाली आवाज जिसके बेताब थे आप आप देखना आज की रात जिस प्रात्तों को देख रहे हो आज की रात परमेशर आपसे बात करेंगे ये शुमस्ति के नाम ने हलिलिया क्योंकि परमेशर तो एक वरंद क्या दो बार बोलता है परंद तो लोग उस पर चितनी लगाते सपन में रात के हुए दर्शन में जब मनुश्य गो निंदर पर पड़े रहते हैं या बिच्छोने पर सोते समय आज परमेशर आपके कान खोलेगा फिर क्या लिखा है तब है मनुश्य के कान खोलता है और उनकी शुक्षा पर महो लगाता है आज मेरे अज़िए तो परमेशर आपको आवाज दे के बोलेंगे आपसे आईए प्रातना करते हैं धन्यवाद करते हैं पिता इस वच्छन के दौरा आज तो सपने के दौरा दर्शन के दौरा आज दे पिता आपने आवादी ये नहीं संट पाए इन्हों ने चित नहीं लगा है अनुने मन नहीं लगा है आज तो आवास को रहा और पिता नंकी बलड़ दे ये श्मस्य के नामे आज बीमारी तकलीव शतार अंदकार सब दूर हो जाई ये श्युवन में पिता तो जी पिता पाप के तरफ भागते हैं कोल पर बाते करते हैं तमाम ऐसी बाती जो रात के तरफ होती है आज वो सब रद होगी ये श्मस्य के नम पवितरता में आंगे और आगे पढ़ेंगे और पवितर बन जाएंगे पिता आप आवाद दो रहे हो आज इनको इनके बंधन जिसको भी आवाज आए वो मुझे जरूर बताएं गट ब्रैस जाह मस्य के